हेलो फ्रेंट्स आप सबका एक बार फिर से स्वागत है मेरी यूट्यूब चैनल में तो आज मैं अपनी किचन में बनाने जा रहे हूं पकोडा कड़ी प्रेंट्स मेरी मम्मी बहुत अच्छा खाना बनाती है उसमें से कुछ डिस्टों बहुत ही अच्छा बनाती है जिसमें अदर मैंने उसके अंदर में आदा कटोरी बेशन डाल दूँगी और एक चम्मच मिर्ची डाल दूँगी लाल मिर्ची का पाउडर डाल दिया है और एक चम्मच मैं यहां पे हल्दी पाउडर डाल दूँगी और एक चम्मच नमक डाल दूँगी नमक यहां पे टेस्ट के कोड़िंग है मैंने आप एक चमबस नमक लिया है और इसको मैं अच्छे से मिक्स कर दूंगी अच्छे से मिक्स हो गया है अब मैं इसके इंदर पानी डाल दूंगी मैंने इसके इंदर साड़ी तीन ग्लास पानी डाला है उसके बार ये पतला बेटर बनके तयार हुआ है अब मैंने यहां पे एक कडाई ली है और ग्रेस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है अब मैं इसके इंदर टू टेबल स्पून ओल डाल दूंगी और उसके इंदर में हाफ टेबल स्पून जीरा डाल दूंगी और इसमें मैं चुटकी बर हिंग डाल दूंगी अब मैं अपने बेटर को इसमें डाल दूंगी कड़ाई में डालने के बाद इससे चला देंगी मिक्स कर लेंगे इसे और इसे मीडियम फ्लेम पे हम उबाल आने तक पकने देंगे यह देखिए फ्रेंट्स मेरी कड़ी में उबाल आ गया है अब मैं गेस का फ्लेम स्लो कर दूंगी और इसके अंदर अदरक और लेसुन का पेस्ट डाल दूंगी यह ओप्सनेल है अगर आपको यह नहीं चाहिए तो आप इसको स्कीप कर सकते हैं लेकिन मैं इसके अंदर यह डालती हूँ क्योंकि मुझे इसकी स्मेल और इसका टेस्ट कड़ी के अंदर बहुत अच्छा लगता है इसलिए मैं इसमेड कर देती हूँ और इससे ऐसे मिक्स कर लेगे हमारी पूरी कड़ी बनके तयार होने में कम से कम आदा घंटा लगता है और इससे भी ज्यादा टाइम लग जाता है तब यह कड़ी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है इसलिए हम इसको धिमे धिमे पकने देंगे जब तक हमारी पकोड़ी बन रही है तब तक हम पकोड़े की तयारी कर लेते हैं पकोड़ी के लिए मैं एक कटोड़ी मेने आपे लिए इसके अंदर में नमक डाल दूँगी तेस्ट के कोडिंग में नमक डाल देंगी थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल देंगी और इसमें पानी डालके से मिक्स कर लेंगे अब मिक्स करने के बाद में इसमें प्याज डाल दूँगी आदा आधी प्याज मैंने ली थी उसे मैंने कट कर लिया है और इसमें डाल देंगे धनिया पत्ति डाल देंगे और इसमें मिक्स कर लेंगे और इसमें मैं थोड़े से सोप के दाने डाल रही हूँ इसे पकोड़ों में बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है और कड़ी में और चुटकी बर खाना सोडा हूं और इसे मिक्स कर लेंगे और इसमें खाना सोडा डालने से पकोड़ों थोड़ी सॉफ्ट हो घाथी है तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे हैक हम एक कड़ाई में तेल गरम कर लेंगे और इसमें छोटे छोटे पकोड़े के पीस डालेंगे हम थोड़े छोटे छोटे डालेंगे पकोड़ों का साइद ज्यादा बड़ा नहीं करना है यह पकोड़ों को हम पलड़ देंगे यह हमारी पकोड़िया सिंग गये अब हम इन्हें प्लेट में निकाल लेंगे यह हम कड़ी को चलाते रहेंगे बीच बीच में अब मैं कड़ी के अंदर मेथी के पत्ते डाल रहे हूं हरी मेथी के पत्ते डाल दी और इसे मिक्स कर देंगे यह देखिए फ्रेंड्स अब हमारी कड़ी बन के तयार हो गई है यह देखिए यह पहले इतनी थी और अब यह उबल उबल के इतनी हो गई है हम कड़ी को जितना पकाएंगे उसका टेस्ट उतना ही अच्छा होता जाएगा अब यह हमारी कड़ी बन गई है अब हम गये इस तड़का तड़के के लिए हम एक पैन लेंगे इसमें ओयल डाल देंगे कोई भी कुगिंग ओयल डाल देंगे और उसमें डाल देंगे राई और अब इसमें डालेंगे दो लाल साबुट मिर्च और अब इसमें डाल देंगे कड़ी पते और गयस पन कर देंगे और अब हम हमारी कड़ी में लगाएंगे तड़का यह देखें और गार्णिशिंग के लिए इसके उपर रखेंगे हरा दरिया यह देखें फ्रेंट्स हमारी कड़ी बन के तैयार है तो फ्रेंट्स आपको कैसी लगी मेरी पकोड़ा कड़ी की रेसिपी इस कड़ी को हम चावल के साथ और चपाती के साथ खाते हैं मैं तो इसे चावल के साथ खाना पसंद करती हूँ और फ्रेंट्स आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो फ्लीज मेरे वीडियो को लाइक कर दीजे इसे शेयर कर दीजे और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्लीज फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं फ्रेंट्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ सब तक के लिए बाबाय टेक एर